इस चलो सिव्व वर इसको मैं ऐसे समझाती ह 나온 आन्टेव श्मोंग explained का कश मữa भीकिए हो तो आइड़ू कर रहे हो एक टो समोंग कर रहे हैं मतलब जो करने वाला की आगे जो बैठा हुए में यहें सबसे इंपॉर्टन जो फस्ट पर्सन है वही तो स्मोंग कर रहा है लेकिन passive smoking क्या है वह मैं smoke नहीं कर रही हूं लेकिन कोई और cigarette पी रहा है जिसका धुआ मेरे लंग्स में जा रहा है इसका मतलब मैं काम करने रही हूं मेरे पर काम हो जारा है क्या कहां मैंने मैं काम करने रही हूं मेरे पे काम हो जा रहा है this is passive smoking यही points जब आप active voice की बात करोगे 10 and models ल्चना ठीक है active voice की बात करोगे तो 10s हो औरakap सिव थैंद लखना पैसिफ वॉइस की बात करोगे तो फिर पासिव вариस याद रखना क्योंकि टेन्स और मॉडल्स अक्टिव वोई से जिसमें सबसे आगे बैठा हुआ व्यक्ति काम करता है जैसे अगर मैं कहूं कि आई टीच तो देखो आई टीच या इंग्लिश हो गया आई टीच किसको दस्टूडेंट्स ओके यह अक्टिव वोई से क्यों क्योंकि जो सबसे आगे बैठा है वो करने वाला अगर मैं यह कहूं यहां इंग्लिश पढ़ाई जाती है तो एक क्वेशन उड़ता भई पढ़ पढ़ाई जाती है अगर हिंदी में आपका छिपा हो किसके द्वारा या इंग्लिश में दिया हो के द्वारा हिंदी में हिंदी में दिया हो के द्वारा या हिंदी में छिपा हो किसके द्वारा तो यह पैसिव वोई से ठीक है ओके विजंदर मुझे आप मैसेज कर दो सुनो ध्यान से active voice में करने वाला सबसे आगे बैठा है जो इंग्लिश पढ़ा रहा है या जो स्टूरेंट्स को पढ़ा रहा है लेकिन अगर मैं कहूं आपको पढ़ाया जाता है तो पूछो कि आपको पढ़ाया जाता है केडी लाइप पर किसके द्वारा है ना यानि की question मे चिपा हुआ है sentence में किसके द्वारा ओके मैं ऐसे कहूं आपको केडी लाइप पर मेरे द्वारा पढ़ाया जाता है के द्वारा दिख्या मेरे द्वारा मतलब नीतु सिंग के द्वारा इसका मतलब है जहां पर यह चिपा हो या दिया हुआ हो वह पैसिव वोई से यानि सबसे आगे वह काम करने रहा है उस पर वह तो प्ल minister ऐस मैं ऐसे दिखाओंगी कि मैं सबसे आगे बैठी हूं मैं अगे बैठी हूं मैं करने रहे हूं मेरे पर काम हो रहा है तकार से याद रखना एक बार रीट करो जड़ा इसको जड़ा इसको एक बार रीट करो इसको रीट करो उसके बाद में समझाऊंगे देखा यह पूरा कम्प्लीट पैसिव वोईस का आपको यह पूरा कम्प्लीट नोट्स मिल जाएगा इसके लिए नोट्स के लिए टेंशन मतलो सिर्फ इस चाप्टर को बहुत एटेंटिवली पढ़ो बहुत एटेंटिवली बहुत इंपॉर्टन चाप्टर ही है चलो एक्टिव वोईस में आओ और यह जरा ध्यान से देखो शुरुआत किसने किया है भाई मैंने अपना चेहरा लगा दिया क्यों क्योंकि आप यह देख है वह यह कां किया और क्या बन के तैयार हुआ यह आपजेक्ट बभन के तैयार हुआ दसरा अक्टिव वॉस मतलब अक्टिव वइस का मतलब है कि करने वाला जो डूार है वह दूार करने वाला जो सब्जитель है इसने एस度 और स्नाव्च Конечно को किया है और करने के opposed यह पुक यह हुआ है जो कि यहां पर आप जेक्ट है दिस इस दा अक्टिव वोईस लेकिन मान लो आप मुझे बिटा विजिंदर मुझे सारे मैसेज उस दिक रहे हैं पस थोड़ा सा मुझे क्लास लेने तो फिर मैं आपको सारे बाते बता दूंगी और सेकेंड़ी आप में जिसको जिसको प्रॉब्लम हो रहा है वह प्लीस मुझे क्लास में डिस्टब मत करें क्योंकि आप लोग अगर शुरुवाती स्टुडेंट हो तो आप लोग इसमें मुझे मैसेज कर दीजिए अपने आईडी के साथ तो में प्रॉब्लम सॉट आउट करा सकते लास के बादे ठीक है इसलिए मुझे थोड़ा सा पढ़ाने दो जड़ा आप देखते रहो क्या इस्यू है मंजीत नौल का चलो यह सब्जेक्ट यह काम किया इस ऑबजेक्ट पर लेकिन ऐसा भी तो हो सकत है कि आप मुझे किताब दिखाओ देखो मैं यह बहुत अच्छी किताब यह किताब तो मेरे द्वारा लिखी गई है मतलब के द्वारा दिख्या है अगर मैं कहूं यह किताब तो मेरे द्वारा लिखी गई है यानि वहां बुक सबसे आगे है सबसे आगे बुक है और उसक मैंने सबसे आगे बुक लिख दिया कि यह किताब लिखी गई है मेरे द्वारा यानि यह सबजेक्ट डस इस वर्व को और इस अबचेट कहोगे माम यहां केडी लाइद में कौन पढ़ाएगा मैं कहूंगे यहां स्टूरेंस को मेरे द्वारा इंग्लिश पढ़ाया जाता है यहां स्टूरेंस को मेरे द्वारा इंग्लिश सिखाई जाती है यानि स्टूरेंस देखो इस पर कौन काम कर रहा है मेरे द्वारा यानि करने वाला सबसे पीछे बैठा हो या हो सकता है करने वाला नदारत हो यानि जिस पर काम हुआ जिस पर काम हुआ वह आपजेक्ट पह लिखी तो पूछोगे क्या मैंने लिखी तो पूछोगे क्या क्या का जवाब मैंने क्या दिया बुक राइट अगर मैं कहूं मैंने पढ़ाया पूछोगे किसको मैंने का students ko यानि क्या और किसको निकल रहा है ना I teach पूछोगे किसको and I wrote पूछोगे क्या यानि I teach किसको and I wrote right second form wrote क्या दोनों का जवाब क्या निकला एक तो I wrote the book and I teach English यानि क्या और किसको का जवाब जो होता है आप कोगे माम अगर क्या और किसको कोई जवाब ही नहीं वाकि में तो जैसे की पंची उड़ते हैं थोड़ी पूछोगे क्या और किसको फिर अगर आप यह कहोगे मैं पार्टी में गई तो यहां क्या और किसको तो में नहीं है तो पैसिव वाइस नहीं बन सकता क्यों क्योंकि पैसिव वाइस में यही तो क्या और किसको का जवाब है जो आगे उठके आ रहा है तो हम पैसिव इस्तमाल क्यों करें और कहां करें उसका जवाब चलो पहले इस पेज को रीट करो फिर उसका जवाब आपको खु पूजा हो जाका कोई छुटी नहीं हो सकता चीक्षे कौन कौन सा बाच्च कनेक्ट कियो करो मैं अभी समझाती हूँ आपको सुनो ध्यान से कहां कहां यूज करना चाहोगे मान लो हमें ऑबजेक्ट अड़ बिगनिंग ऑफ इस सेंटेंस में चाहिए जैसे आप कहोगे यह किताब बहुत अच्छी है मैं कहूंगे यह किताब तो मेरे दुवारा लिखी गई है यानि किताब यानि ऑबजेक्ट सबसे आगे लगाना चाहते हो तो ठीक हैं इसका मतलब ह है कि जब ऑबजेक्ट इंपॉर्टेंट हो जब ऑबजेक्ट का जिकर करना है जैसे अगर आप इंपॉर्टेंस किताब को दे रहे हो तो मैंने कहा किताब इंपॉर्टेंट है यानि कि ऑबजेक्ट इंपॉर्टेंट है सब्जेक्ट ठीक है करना है लगाना लगाओ नहीं लगाना है तो मत लगा है ना लेकिन ऑब जीक्ट इंपोर्टेंट है तो अब जेक्ट को आगे लगाना है तो हम पासिव वोईस का इस्तमाल करेंगे राइट पहली चीज मालो जैसे आप कहोगे कि नहीं माम सुशांत ने सुशांत ने आत्पत्या की नहीं अक्टिव वोईस उसे मारा गया क्या कहोगे माम सुशांत ने आत्पत्या की नहीं आगी आक्टिव वोईस नहीं है यह उसे मारा गया मैंने कहा ताना इधर सी शारह करूंगी अट्थिव और इधर सब्जेक्ट पता ही नहीं है तो मैं कहां से लगाँ सब्जेक्ट तो मुझे सेंटेंस बनाना तो कैसे बनाओ तो बनाना पड़ेगा पैसिव वोईस विकॉस जहां पे आपको ऑप्जेक्ट का इंपॉर्टंस देना था वहां तो पैसिव बना दिया लेकिन जहां मुझे सब् करवाना है अपने किसी page को या किसी certificate को और किसी दुकान में लिखा रहेगा यहां लामिनीट किया जाता है अब मुझे पतलब नहीं कौन करेगा मुझे तो इसकाम से मतलब है यहां टाइपिंग का काम किया जाता है तुरंद चले जाओंगे अंतर कौन करता है किसके दुआरा यहां पर ना दिया है ना मुझे इंट्रस्ट है मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या है उस काम में इंट्रस्ट है यानि जहां पर action important है है ना लिखा रहेगा typing work is done here lamination is done here he was killed किसके द्वारा पता ही नहीं lamination is done here कौन करता मुझे मतलब ही नहीं है और यहां मुझे पता नहीं वहां मुझे मतलब नहीं है यानि subject नदारत है तो क्या यूज करोगे passive voice देखो जरा क्लियर नेक्स्ट आओ अगर हम यह कहें कि भाई हमें करता तो पता है कौन किया है लेकिन वह important नहीं है जैसे बोलोगे माम जब उसे उस्पता ले जाया गया तो उसे वहां मृत गोशित कर दिया गया he was declared dead अब किस नहीं किया वह अफकोर्स सब जानते हैं यह डॉक्टर करेगा he was taken to hospital वो खुद नहीं गया उसे ले जाया गया यानि वो खुद नहीं गया उसे ले जाया गया जहां उसे मृत घोशित कर दिया गया तो कहोगे कि माम ऐसे कंडिशन में व्यक्ति खुद नहीं गया उसे ले जाया गया उसने डिकलेर नहीं किया उसे डिकलेर किया गया डैड यह पैसिव वॉइस है कौन किया गया किसने कौन ले गया होगा भाई पुलिस ले गई होगी लोग ले गया होंके किसने डिकलेर किया उसको डैड बोलोगे म मृत घोशट कर दिया गया इसकão मतलब important क्या है important है कि उसम्रित घोशट कर दिया गया किसने किया सब को पता है यानि जब हम हम को weight importance देते हैं जब हमें subject का पता ही नहीं जब गब हमें इसका importance ही नहीं है और कुछ ऐसे words है जिनकि object होटे ही नहीं है जैसे जिनको हम कहते हैं क्या इंट्रांसिट फॉर्फ इंट्रांसिट्ट्र वर वर्फ होते हैं जिने औपजेट की जरुवत ही नहीं होती ऐसे condition में उनका passive voice नहीं बनता जैसे birds fly in इंका passive voice नहीं है ना ऐसे भी वर्फ के पैसिव वोईस नहीं बनता है जिसे I have a car तो बोलो कि माम यहां तो अबजेट है अकार तो फिर इसका पैसिव इस क्या बनेगा अकार इस हाड़ भाई मी यह तो लगेगा जिसे में कार खारी हुं अकार इस ओंड भाई मी यह चलेगा इसलिए ध्यान आपको यह सब नहीं पूछा जाता है किसका नहीं बनता हैं ऑया पको क्वेस्चिन साथे जिनका बन सकता है आफ चार उप्शन दिया जाता है उसमें से चुनना होता है जिसका बनेगा या नहीं बनेगा सो सी दिस इस देपेज जो मैंने आपको कहा कि active voice है क्योंकि करने वाला सबसे आगे है I teach क्या English I wrote क्या the book you will help her तुम उसकी सहायता करोगे and students make notes students notes बनाते हैं यह active voice है लेकिन passive voice मैंने कहा कि तब हम बनाएंगे जब हमें object की जरुवत एकदम शुरू में हो हमें subject का पता ही नहीं हो subject पता है तो भी लगाना जरुरी नहीं समझते क्योंकि important ही नहीं है देखो तो जड़ा clear बोलो अब आओ next page जो मैंने आपको समझाया था right कि book को और students को आगे रख दिया और करने वाला करता को मैंने पीछे रख दिया तब passive voice है क्योंकि यहां पे जिस पर काम हुआ वह आगे बैठा तभी तो मैंने कहा message लाकि बाहर सुन क्या हो इपार देख क्या हो चलो अब आओ यह हम passive voice में एक-एक टेंस का हम करके देखना चाहते हैं ध्यान से सुनना passive voice को कैसे करते हैं ध्यान से देखो passive voice तब तक नहीं कर सकते हैं जब तक आपको active voice नहीं आता है और रिमेंबर active voice का मतलब क्या होता है active voice का मतलब होता है वही तो 10th okay 10 में हम सबसे पहले क्या पढ़ेते हैं simple present tense पढ़ते है simple present tense पहचानना भी तो आना चाहिए कैसे पहचाने ओके वर्व का first form होगा वर्व का first form SES होगा या तो do not does not plus verb का first form होगा यानी कि यहां पे वर्व का first form होगा और simple present tense का जो भी forms होगा वो होगा यानी कि V1 V1 SES राइट remember वही तो simple present tense है अब अगर इस simple present tense का passive voice बनाया जाए तो remember अगर वीवन का passive voice बनाया जाएगा तो आप याद रखना जहां वीवन दिखे वहाँ इस MR आएगा बलोगे इस किस के साथ आएगा भाई object देखू ना क्या है object ओके या कोई singular है fine अगर ही शी इस singular है तो उसके साथ इस लगा देना ओके object क्या है आई तो उसके साथ आम लगा देना object क्या है यू वी दे और सारे बहुवचन है तो उसके साथ आण लगा देना fine लेकिन वर्व का third form ही कुछ नहीं आएगा क्यों पैसिव वॉइस में में वर्व हमेशा थर्ड फ़ॉम में आता है और याद रखना दो चीज़ें पैसिव वॉइस में एक तो बी का कोई ना कोई form जरूर आएगा बी का form है इसमार और में वर्व हमेशा 3rd form में आएगा 3rd form by plus subject अगर है लगाओ नहीं लगाना है तो शायद कई कंडिशन में तम लगाते भी नहीं है by plus subject देखो ठीक है इसी लिए अगर मैं कहो I teach English तो पहले पहचानना पड़ेगा यारी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है टीच तॉर्ट तॉर्ट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है तो I teach English का बनेगा इंग्लिश अब इंग्लिश कितना subject है देखो singular के साथ इस आता है इंग्लिश इस और टीच का थर्ड फॉर्म याद रहना चाहिए आपको तभी तो वर्ब के फॉर्म से याद होने चाहिए तॉर्ट बाई अब याद रखना आपको एक प्रोनावन का चेंज भी याद रखना है आगे आई है वह पीछे जाएगा तो मी में टर्न करेगा इंग्लिश इस तॉर्ट बाई मी देखो तो I write books books कितना है एक बचन बहु बचन क्या है books है plural है plural के साथ आ रहाता है books आर राइट का थर्ड फर्म राइट रोट रिटन बुक्स आर रिटन बाई अब अगेन आई पीछे गया तो मी होगा ध्यान रखना आप लोग एक जिस बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखना कि जब आप word के पहले फोर्म लगाओगे तो यह फोर्म लगते हैं word के word के बाद लगाओगे तो यह फोर्म लगेंगे तब ही I write books था लेकिन books आर रिटन बाई मी हो गया अगर he writes books होता, तो books are written by him हो जाता, she writes books होता, तो books are written by her हो जाता, अगर मैं it लगाऊंगी तो it का तो it ही रहेगा, अगर we होता तो us होता, they होता तो them होता, you का भी you रहता है, देख लो, ठीक है, समझ में आ रहा है, क्या हुआ, clear? यह आपका, pronoun का forms है, कि वर्व के पहले यह form होगा, यह form उठके वर्व के बाद जाएगा, तो यह forms बन जाएगा, ठीक है, चलिए, आप आओ वापस, आप मुझे आप 3, 4, 5, 6, 7 से लेकर 10 तक करके दिखाओ, फिर मैं समझूँगी आपको समझ में आया, फटा फट करना शुरू करो, मैं answers देखते जाओंगी, जल्दी से फटा फट, वर्व के form सही होने चाहिए, आपके, इस MR का form, object के recording चलेगा, जल्दी, फटा फट करते जाओ, yes, all, all are helped by her, देखो, समझ में आया, क्योंकि all यहाँ पे plural है, भी, वेरी गुद नीहा, all are helped by her, देखो द्यान से, प्रशान्त understands her, ये हर पीछे है, पीछे हर होता है, तो आगे उठ के जाता है, तो क्या बनता है, जबना देखो, पीछे हर है, आगे उठ के जाएगा, तो क्या बनेगा, पीछे हर है आगे उठके जाएगा तो she बनेगा है ना इसे लिए क्या बनेगा she is understand का third form understood होता है understood she is understood by और यह तो pronoun नहीं है noun है प्रशांथ तो वो तो ऐसे ही उठके आगे आ जाएगा पीछे चला जाएगा she is understood by प्रशांथ देखो very good we send messages we आगे है पीछे उठके जाएगा तो अस बनेगा messages capital से शुरू करते हैं sentences are send का third form sent होता है sent by us देखो ध्यान से राइट आसान है she needs help help is needed by her very good बनाते जाओ बिल्कुल answer लिखके यहां बहसे चले जाओ आपको सिर्फ सीखना है लिखने का काम सारा मैंने करके दे दिया है आपको लिखने की जरुवत नहीं है ठीक है ना सिर्फ आप फटा फट बनाते जाओ बहसते जाओ और चेक करते जाओ क्या आपके answers सही आ रहे हैं मेरे साथ सही आ रहे है की नहीं very good very good she needed help क्यों कर रही हो बिटा क्या लिख रही हो आप help is needed by her होगा ना उल्टा करोगे ना help आगे जाएगा very good everyone मुकेश sings classical songs मैं कहूंगी classical songs एक नहीं है बहुत सारे हैं आर सिंग संग संग थर्ड फोर्म इस संग बाई मुकेश देखो ग्लाश्टिकल सौंग्स आर संग बाई मुकेश देखो ध्यान से आई वाच टेलेविजिन एवरी नाइट अब एवरी नाइट मतलगा देना आगे क्यों बेटा आई वाच क्या क्या और किसको का जबाब अबजिक्ट होता है आई वाच जा टेलेविजिन, एवरी नाइट देखो टेलेविजिन एपको क्योंकि simple present tense चल रहा है देखो सब में इस आम आर का हिस्तों इस्तिमाल कर रही हूं मैं object आगे इस मार प्लस वर्व का third form लेकिन third form तो याद करना पड़ेगा आपको she plays hockey hockey is play का third form played by her देखो hockey is played by her and soldiers follow commands यानि उनको जो आदेश दिया जाता है उनका पालन करते हैं soldiers हमारे सैनिक जो होते हैं आदेश का पालन करते हैं commands एक नहीं है अनेक है तो आर लगांगे follow का form followed होगा बाई और soldiers पीछे गया तो soldiers हो गया followed by soldiers देखो commands are followed by soldiers remember is am are ही तो आ रहा है singular है तो is plural है तो are I होगा तो am हो गया ठीक है ठीक है देखो ध्यान से कोई प्राब्लम यहां तक simple present tense के passive voice में पाले तो simple present tense पहचानो और उसके बाद object आगे is mr plus v3 plus verb का third form this is very easy and I told you मेरे साथ साथ class में करोगे फटाफट करोगे क्यों copy बनाने की आपको इतना ज़्यादा टेंशन लेनी की जरूवत नहीं है ठीक है ना आप जितना सुन्दर बनाओंगी उससे सुन्दर बना हुआ मैं आपको दे रहे लो ग्लियर हुआ हुआ है वह इसका अ कवर पेज चींज वा था देख लेना हो चलो यह समझ में आगे आपका अब आओ सिंपल पास्टेंस में क्या डिफरेंस है सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्टेंस में बताओ तो क्या डिफरेंस है कि I teach English okay पहले क्या पढ़ाते थे I taught maths okay teach present बता रहा था और तॉट पास्ट बता रहा था बिटा हीम लड़के के लिए उस यूज करो गे न और हर लड़की के लिए ओके हिस बिटा हिस तो पॉसेशन बताता है I understand his language his तो पॉसेशन बताता है I understand क्या उसको him उसका language तो his language होगा आया समझ में इसे लिए ध्यान रखना simple present tense को अब simple past tense बनाना है तो 10 तो बहुत आसान हो जाता है हमें 10 पढ़के कि V1 का हमने V2 कर दिया okay V2 कर दिया तो इसमर का past tense क्या है अगर V1 का V2 है तो इसमर का V2 क्या है इसमर का V2 वॉस वर है ध्यान रखना इसमर वॉस वर में चेंज हुआ वास किसके साथ है ना सब सिंग्त के साथ बस एक आई जिसके साथ हां अलग था उसके साथ वह वॉज है और जितने भी singular है उसके साथ name and singular के साथ was fine तो वर किसके साथ आएगा यू के साथ वी के साथ दे के साथ और सारे बहुवचन के साथ वर आएगा हो गया मतलब जिसके साथ आर थाना उसके साथ वर है और जिसके साथ इस और आम था उसके साथ वह से देख लो तो clear वोइस कमारी है देखो अब आते हैं I helped them बेटा देम आगे गया तो क्या बनेगा फिर से देखो आगे गया तो क्या बना देम लास्ट में था आगे गया तो क्या बना देम लास्ट में था आगे गया तो बना दे येस इसका मतलब है अब हमें ये देम उठकर आगे आगया तो दे बना fine और आई उठके पीछे गया तो क्या बना देख लो देखो जना आई उठके पीछे गया आई उठके पीछे गया तो मी बना Oh okay fine आई उठके पीछे गया तो मी बना Okay helped क्या है help का second form helped V2 है यानि अगर V2 है तो हम वस या word लगाएंगे दे के साथ क्या आएगा दे बहु वच्छन है उसके साथ वर आएगा दे वर और हेल्प का थर्ड फॉर्म भी हेल्प होता है और बाई प्लस सबजेक्ट में राइमी हो गिया देखलो कोई प्राब्लम कुछ चलो मराना शुरू करो तो उसको जल्दी बनाईए झाल झाल चल्दी बनाओ वेरी गुड बहुत अच्छा तुम लोग तो बहुत अच्छे से जल्दी सीखते हो इसलिए बस इसको रिविजिन करना यह पूरा इसाइन्मेंट अच्छे से रिविजिन कर लोगे ना कुछ नहीं बचेगा मैं आपको बताती हैं फ्रैंक्ली इसके ऊपर कुछ नहीं है बीस माक सीधा सीधा क्लास्रूम नोट से और आपको जो पढ़ाया उस से आजाएगा अराम से बस खाली ध्यान रखना इस बार मेंस में बच्छे मतलब 200 में मैं बताओ 200 करके आ रहे हैं बस वो एक परसंट रख रहे हैं कि माम शायद कुछ गलत हुआ हो या शायद गलती से कुछ गलत हो गया पहले आता था तो बच्चे डिर्सों क्रॉस नहीं करते थे लेकिन वही है कि आप लोग के साथ-साथ मतलब मेरे साथ-साथ आप लोग इतना प्राक्टिस कर चुके होते हो ना कि सब कुछ आपके हाथ में रहां रखना इंग्लिश में बहुत ओवर कॉंफिडेंट नहीं हो इन फॉर्म है तो एलियन सिंगुलर है सिंगुलर के साथ तो वाज आएगा एन एलियन वाज सीन बाई सम अमेरिकंस देखो एलियन वाज सीन बाई सम अमेरिकंस ठीक है ही मेड़ अप्लान ध्यान से देखो अप्लान शुरू में आया कि वäreंष में का थर्डण फॉर्म वहल है क्यों बई एक प्लान रहेतो वहले इंगा यें बहुँवचन है कि वर आएगा व्र तो हमेशा थर्ड़ फॉर्म में ही आएगा अब समझ में नहीं आ रहा है शेड क्या है और शेड का सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म क्या है पता नहीं अगर नहीं पता तो यहीं खतम आपका मामला अगर अपको पता है शेड का सेकेंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म भी शेड है तो कहो कि तो इस миं फ़ेड होता है अब मुझे यह समझव नहीं आ रहा है कि यह सेकेंड फॉर्म और लिफिक सेड फॉर्म है coconut है तो भी शेड और सेकेंड फॉर्म है TO Бि Shed अब यह Shed First Form होगा तब तो ठीक है इसमार आएगा सकेंड फॉर्म होगा तो वॉस वर आएगा क्योंकि आपने पास्टेंस में दिया तो मैं समझ में आ रहा है वी टू है लेकिन वीवन भी हो सकता है नहीं हो सकता क्यों क्योंकि शी के साथ अगर वीवन लगाते तो एस यहां पर 2nd form दिया है यानि मैंने आपको Shed जो दिया है यह second form है तभी तो SES नहीं आया कुछ लों कहते है अगर ऐसी बात है तो शी के जगा पर हम वी लगा दे तो वी में तो Sheds नहीं होगा पर तो Shed होगा अब तो हमें समझ में नहीं आएगा कि वीवन है कि वीटू है व को बता देगा कि भाई यह वीवन नहीं है तो कि वीवन होता तो शी के साथ शेड्स लगता यह वीटू है तब ही तो देखो जो वाले जो सेंटेंस होंगे हम साथ में करते चले जाएंगे ठीक है देखो टियोज वर शेड बाई हर रश्मी लाइक्ट हिम हिम उठके आगे गया तो ही बना ही वास लाइक्ट थार्ड फॉर्म ही वस लाइक्ट वाइड रश्मी देखो ठीक है सिंग्वलर के साथ वस आता गया प्लूरल के साथ वर चलता गया देख लो ध्यान से सिंग्वलर के साथ वस प्लूरल के साथ वर ठीक है he bought a gun a gun एक ही तो गन है was third form or second form by का same होता है by bought bought a gun was bought by he he का हो गया last में जाके him a gun was bought by him देखो ठीक है the man stole my purse बटा possessive objective का कुछ नहीं होता माई पर्स उठा के सीधा आगे बठा दो माई पर्स वोस एक ही तो पर्स है steel stole stolen चुराना के इंग्लिश होता है steel stole stolen third form चाहिए stolen by the man ठीक है the purse was stolen by the man the bird made a nest to lay eggs to lay eggs का नहीं है कुछ करना आपको the bird made क्या a nest मैंने क्या कहा था क्या और किसको का जवाब object होता है उसी को दूठा के आगे बिठाना है a nest एक ही तो नेस्ट है एक ही तो घोसला है वास में का third form made होता है second form third form same है a nest was made by the bird अब आगे आप same repeat कर दो यहां पर जो उपर लिखा हुआ है to lay eggs लेकिन आप object में confused मत करना वर्व के तुरंत बाद जो सवाल उठता है क्या और किसको वही object होता है my brother bought address address एक ही तो है वास बॉट है बाइका third form भी बॉट होता है bought by my brother देखो and पारूल आंसर्ड क्या all the questions correctly बटा करेक्टली तो एडवर्व उसको थोड़ी लगा होगे answered क्या all the questions यही तो है object all the questions क्या का जो जवाब निकलता है वही तो object होता है all the questions were answer का third form हुआ answered correctly all the questions were answered correctly बाइपारूल कुछ लोग कहते हैं मैं बाइपारूल करेक्टली लगा दे चलेगा देंट माटर लेकिन आपको उससे नहीं आता है आपको ज्यादा वर्ब में प्रॉब्लम देगा है ना यह सब ध्यान रखना इसलिए है remember one thing मुझे यह बताओ इसमें आपको कितने हैं जो आपसे सही होके दस में यहीं पताएगा कि आगे आपसे सही होंगे कि आपसे गलत होंगे आपको एक प्रोनाउन का चेंज याद रखना है एक वर्व का चेंज याद रखना है helping verb का सही इस्तेमाल याद रखना है ठीक है प्रकाश सारा राइट है वेरी गुड अहां हां एक्स वर्ब मेट टू ले बाई बर्ड्स यह क्या बिटा कोई जबरदस्ति उससे तुम अंडे दिलवाओगी हां यह कैसे हो सकता है देखो देस इस हाओ यूव आफ टू पासिव वॉइस विट मी कॉपी और पी कुछ नहीं सारा आंसर साथ साथ दो और बताओ दस में दस सही है दस में नौ सही है कितना है क्योंकि आंसर्स अगर चेक करने हैं बाद में आपको कर लेना यार सब दिया हुआ है इसलिए उसका ट हम लोग जो paissive Yog करने वाले हैं हैना ये आपके बहुत सारा है ंदेक हैं सारे आंसर दिये हुए है फैक है तो अभी हम लोग शुरुवात ही किये अगर पैसी वह स्में बहुत कुछ है बहुत कुछ करना है 2 та मुदो क्लास तो कम से कम पैसिव वोइस में जाते हैं लेकिन जो लोग स्पेशली खाले पैसिव और नरेशन के लिए लिए हैं उनके लिए एक तो सबसे अचा बेनेफिट है कि पैसिव और नरेशन के साथ साथ अभी एक आजशीट उनका वह भी हो जाएगा यह वह क्याप का भी हो जाएगा सो बताओ इसमें कोई प्रॉब्लम है जहां तक मैंने पढ़ाया बहुत सारा है बहुत कुछ इंफिनिटिव का है फिर जरेंट का एगा मिसलेनियस आएगा है ना अभी आप लोग बहुत करोगे बहुत सारा है इसमें आज मैं आपका पासिव और नरेशन का आप में लोट कर दूंगी यह 56 पेज़स के आपके क्वेस्टिन आपके चाप्टर में है 56 पेज़स यह पूरा कंप्लीट इनका अप अपलोड कर दो स्टूरेंट्स को ठीक है पासिव वोइस का आज मैं बस इतना ही पासिव वोइस क अपरारी क्योंकि शुरुवात क्लास है इसको थोड़ा अपने आपको इंबाइब करो इसमें अपने आप में उसको फोग हूं ठीक है प्राक्टिस के लिए बिटा एक चीज में बता दूंग प्राक्टिस के लिए आपका वॉल्यूम वाल्यूम टूम में बहुत सब्सक्रास उसको सॉल्व करती हूं एक एक सेकेंड में यार एक क्वेशन होगा एक सेकेंड में इसलिए सबसे बड़ी बात है जैसे आज में एक स्टुड़ ने कहां मैं डेड़ गंडे में पूरा पेपर हो गया तक क्यों रीजन इस 47 questions जो होंगे ना माक्सिमम साथ से क्योंकि उस पर चार ऑप्शन दिये रहते हैं नजर से देखते साथ पता चल जाता है कौन सांसर यहां तो मैं आपको लिखवा किसली कर वारी हूं कि जतना अच्छा से प्राक्टिस करके खतम करोगे अब देखो कि कितना जल्दी होगा चीक है इंबाइब का मतलब होता है सोखना जैसे ओता एब्सॉप करना है जैसे देखते हो अब बरसात के मौसा में दर्वाजे ठीक से बंद नहीं होते क्या करते हूं वह वह जो एटमोस्फियर में जो पानी है जो वाटर ड्रोपलेट्स जो में दिखते नहीं है इना मॉइस्चर जो है उसको सोख लेते है त हम कौन सा वो क्याप कर रहे थे हैं कहा है वो क्याप 7 शुरू कर दिये थे चलो हम लोग अब वो क्याप में चलते हैं मैं कुछ रूट से वो क्याप करा दूँ ठीक है बिटा केडी लाइब में ही सब कुछ है थोड़ा पुराना बाच हो चुका है केडी लाइब में वो इसे थोड़ा नीचे होगा ठीक है वो आपको मिल जाएगा अगर आप नीचे जाओगे केडी लाइब का मिल जाएगा चली सबसे पहले मैं 13 से कराने वाली हूं इसमें वो क्या ज्यांस सुनना पिटा यह जो क्रिप्टो वर्ड है ना कहीं पर भी दिखे क्रिप्ट या क्रिप्टो समझ जाना इसका अरूट है कि चिपा हुआ इसका रूट है चिपा हुआ और ग्राफी जहां भी एक समझ जाओ इसका मतलब होता है राइटिंग यानि कि लिखे दिया लिखना ठीक है यह समझ जो अब छिपा हुआ राइटिंग क्या हो सकता है आपने वह पिक्चर देखा होगा राजी उसमें उसे क्रिप्टोग्राफी सिखाया जाता है है ना ताकि वह कोड वर्ड में मेसेज़स भेज सके इसी लिए जो कूट लेखन होता है यानि ऐसी राइटिंग जिसमें कुछ एक सीक्रिट मेसेज या कोड में अपने बात को लिखके भेजा जा सके उसको कहते हैं क्रिप्टोग्राफी देखो तो ध्यान तक ध्यान से क्लियर शना गेस्ट आउए Nक्रिप्ट तो सुनना एंक्रिप्ट वर्भ यानि की क्रिप्ट से बना हुआ Nक्रिप्ट हो गया चैनल से देखो एंक्रेप्ट का मतलब होता है जैसे किसी भी चीज़ को अप कूट लेखन में बना देना उसको चंज कर देना फ्वर जैसे मानलो मैंने एंक्रिप्ट कर दिया अपनी बातों को किसी ऐसे लांग्विज में कि किसी को बैठे हुए को समझ में नहीं आए बस मैंने सिखा हुआ क्रिप्टोग्राफिए अमेरे टीम का एक और जासू से वो सिखा हुआ है तो यह जो कूट लेखन है सिर्फ मैं समझूं कि क्यों कि मैं उसको एंक्रिप्ट करके ऐसे फॉर में चेंज कर दिया है किसी और के समझ में नहीं आएगा सिख उसके समझ में आएगा इसी में तो भी तो same language हो जाता है so what is encrypt encrypt का मतलब होता है to change क्या कोई भी information from one form कैसा form my arm form जो सब समझ में जाएंगे आ जाएगा सबको to another especially to hide its meaning यही तो है encrypt करना ठीक है देखो कूछ कूछ रूब देना विटा में और करा की नहीं हूँ जो EGZAMस के वो क्या पहिना बेटा मै वही करा theatre है ठीक है EXAMS से रिलिटिड वो क्या भी तो मैं करा रही हूं और के गरारीहें मैं यहां रखना है यह सब वोक्याब आपको शर्व एक्जाम में लगलना झाना है ठीक है इस फोकर वोगवकाब बिलकूल होता है है इसे सबस्वेकें 25 बत्व करनां लोगो सब्में की आप गया सबमें इस तरह कही लेबल का वोक्या बाता है डिक विमने क्रिप्ट वर्ड दिखरा है ना क्रिप्ट वोर्ड दिखा है ना अब आजाओ 16 15 16 17 में पले सुनो लॉजी का मतलब जहां भी दिखे समझ जाओ steady है कहीं भी लॉजी दिखे समझ जाओ पढ़ने यानि अध्यान की बात हो रही है निम कहीं दिखे समझ जाओ नाम की बात हो रही है अगर मैं ने अपना message को encrypt कर लिया if I encrypt my messages these people won't be able to understand my cryptic language they won't be able to understand the cryptic information that I want to pass to the other spy spy मतलब जासूस है ना they won't understand the cryptic message cryptic message the cryptic adjective message का विशेशता बताया है मतलब छिपा हुआ जो उसमें कूट लेखन में चेंज कर दिया गया है that is cryptic देखो having or seeming to have a hidden meaning यानि के जिसमें आप hidden meaning रखते हो ठीक है clear अब आओ what is cryptology ज्यांस सुनो cryptography उसको सिखाया गया था है ना और cryptology भी तो same चीज है मतलब पहले तो cryptography बन गया एक language हम लोगों ने हम जासूस का जो एक है जैसे इंडिया में raw है एक language बना के हमने तयार कर लिया कि देखो हमारे जो जासूस होंगे बस उनको ही यही language आएगा बाकि किसी को नहीं आएगा ठीक है अब अगला जो व्यक्ति आया जिसको जैसे की उसमें आलिया भट गई तो उसको वही language सिखाया गया तो वाट इस दाट cryptology है न क्रिप्टोग्राफी करके वहां से भेशती थी क्यों क्योंकि उसने cryptology पढ़ा रखा था इसी लिए study of cryptography is cryptology study of cryptography पहले book लिखी जाएगी तब ना पढ़ी जाएगी तो cryptography की पढ़ाए is cryptology इसका मतलब study of क्या codes art of writing and solving them यानि कि ऐसे जासुसों को पकड़के torture किया जाता है और torture करके फिर सीखा जाता है कि बताओ यह code का meaning क्या है और वो जब तक नहीं बताता है तब तक उसको पीटा जाता है उसको सोने ने दिया जाता है उसको तंग किया जाता है तब ही तो आप देखते हो ना है ना जासूस आपके soldiers जो मर जाते हैं उनको लाके यहां पे पुरियस समन के साथ उनकांतिम समस्कार होता है जासूसों 2 हमारा ही ठीक है इसनित जासुस जो करते हैं वो अपनी जान को हतेली में रखकर अपने देश के लिए प्राण युच्छावर कर देते हैं लेकिन उनको मरने के बाद वो सम्मान तक प्राप्त नहीं होता है ठीक है तो रिमेंबर वाट इस क्रिप्टोनिम क्रिप्टोनिम इस कुप्त नाम यानि की एस और सॉरी क्रिप्टो लॉजी में समझा दिया study of cryptography come to the next one क्रिप्टोनिम वही जासूस की बात में कर रही हो रिमेंबर वन तिंग जासूस भी अपने नाम से नहीं रहते हैं अगर मानलो मैं जासूस बनूंगी तो नीटो सिंग्स बिलकुल खतम हो जाएगा फिर मुझे कोई दिये जाएंगे और बिलकुल एक मुस्लिम नाम के साथ है ना वह मेरा लोग एक सीक्रेट नाम यूज कर लेते हैं क्यों खासकर महिलाएं कि महिलाओं को कोई सीरियस्ली नहीं लेता अगर बुक्स के दुन्या की बात की जाए तो ठीक है जैसे हैरी पॉर्टर बहुत फेमस हो गया तब पता चला अच्छा यह पी रॉलिंग जो है ना वो तो महिला है अगर पहले पता होता तो कोई ध्यानी नहीं देता उस बुक पर इसलिए महिलाओ भाइं खासकर अपने नाम को चंश करके एक प५ालस नेम अपना लेती है इसलिए याद रखना स्यूड़ का मतलब false होता है जहां पर भी स्यूड़ दिख जाये उसका मतलब false होता है अनिम का मतलब नाम ऐसे लोग अपने लिए एक false name रख लेते हैं और उसी से किताब लिखते हैं so pseudoname is a false name generally assumed by an author ठीक है ना generally assumed by an author जतिन का कहना आप माझ जाना पिटा मैं कहीं नहीं जारे हूं मैं आपको example दे रही हूं समझाने के लिए that if I want to become a spy first I will study cryptology I will convey all my messages to raw and other organization in cryptographic form okay I will use cryptic language and they will give me a cryptonym okay so much my again a sub about pseudonym मैंने का generally authors ऐसे नाम रखते हैं जिस नाम से वो किताब लिखते हैं वो अपसा original नाम नहीं होता that is called pseudonym देखो clear false बेटा मतलब जूटा जूटा फॉल्स मतलब होता है जो जूट होता है ना जूटा यानि ऐसा नाम जूटा नाम है जो सच्चा नाम नहीं है fictitious of false name देखो clear समझ में आया 18 तक बताओ फिर मैं जाओंगी next route में क्योंकि मैंने क्रिप्टो निम कहा था तो निम में pseudo निम भी आता है इसलिए मैंने सुटो निम करा दिया आप मैं next word में जाओंगी जो डूरा है बताओ हां स्यूटो तो बहुत जगा यूज होता है मेटा स्यूडो तो बहुत जगा यूज होता है ठीक है चलो आप देखो मिटा स्टडी यह टेस्सीरीज के बात करोगे तो टेस्सीरीज आप केरी लाइब आप में जाओ आपको नीचे टियर टू का टेस्सीरीज अलग से मिलेगा ठीक है ना उसको बाई करना टियर टू का जिसमें हमें 2018 2017,2016 का टेस्स जी त्ट'D वह भी करो टेस्सटै करोगे ठीक है आब आओ का मैंने कहा चले जादा this means durability का मतलब टिकाव पानी तो हो गया जिसकी durability की बात करोगे वो durable होता है durable का मतलब होता है जो टिकाव होता है इसलिए देखो जब भी lity में खतम खोरा जनरली वो नाव नहीं होता है इसलिए durability का मतलब टिकाव बन मतलब staying strong and in good condition over a long period of time कोई भी माल खरिते हो कोई भी चीज खरिते हो जनरली देखते हो उसकी durability क्या है पिटा बात क्या है यहीं पर तो हम फस गया है क्या हम लोग पहले जुरिबिलिटी देखते थे आजकर हम लोग देखते हैं कितना अपडेटेड हैं हम पदा ने एक साल के बाद क्या होता है आपका मोबाइल को किस तरह से क्योंकि इसमें तो अलजाम भी लगा है आपल पे आइफोन में क्या है आइफोन में कहते हैं उसको स्लो कर दिया जाता है उसके परिशानों के बनता फिर नया खरीता है सरकार हो या पूरी दुनिया हो सब टेंशन में ही कि हम लोग बहुत जादा गंदा करने अपने प्लानेट को प्लास्टिक से और जंक चीजों से मेटीरियल से मेटल से है ना भई पहले जमाने का अगर हम लोग शिरुवात कर देना इस्तेमाल करना जैसे हम पहले चल रहे थे हमारी दुनिया फिर से साफ हो जाएगी लेकिन बात क्या है कंपनी के यह जो ब्लाइंड रेस चल रहा है ना जादा से जादा माल बेशने का उसके कारण यह सारी हालत है वरना मेरे पास पहले एक मेरे पास एक वाशिंग मशीन था जो दस साल चला था लेकिन आज के मशीं में देखते हैं डिर साल में यह तो बनाने में जितना खर्चा होगा उससे अच्छा तो नया ले लीजिए जो बनाने आने वाला बेक्ती है वो मुझे सलादे रहा है नया ले लीजिए उनको ल फेकने के बाद किसी और के पास गया फिर वो अपना फेकेगा मतलब चलो बेच भी दिया कबार ही तो है जो इस दुनिया में कबार का काम कर रहा है क्यों बेचे पहले देखते थे आपके पास शुरू-शुरू में मोबाइल आया था मोबाइल का हर पार्ट आपको मिलता थ तपीचे के अगर उसकां बैट्टरी खराब हो नियाए चाос अगर आगे से हो देखने में थोड़ा से खराब हो रहा है तो आगे का जो इसको प्रोली सब्लीन बना दयता है बिटा पहले तो पांच हजार का जो टीवी आता था वो भी 20 साल लोग चलाते थे आज तो एक लाग का जो मोबाइल हो एक साल में खतम अपर दूसरा कही दो तो यह सारी चीजें क्या है पूरी दुनिया में पूरा सी हो पूरा हमारे सब कुछ जंक के रूप में ही तो खराब आप अपडेटेड नो टंकी है सब कुछ नो टंकी है मोबाइल का काम है मेरा तो बस एक ही चीज़े मैं फेस्बुक देख लूँ वाट्सप देख लूँ ठीक है और अपना मेसेजर कर लो और फोन अटेंड कर लो उससे जा दिखावा मुझे ज़र्वत नहीं पड़ते ठी अब जैसे मैंने कहा क्यों खराब हुआ तो कहता है कि माम इसमें आपने जितना इसकी केपासिटी उससे ज्यादा डाल दिया होगा यह बर्दाश नहीं कर पाया वाई भाई इट कुट नौट एंडियोर 7 kg क्यों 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 फाइव केजी का था बस फाइव केजी तक 1 राम हमारे बाता है कि माम जितना यह एंडियोर कर सकता था उससे ज़्यादा आपने इसमें बऑ्जन डाल दिया अगेlen l तेहंं अगर आप अपनी नहीं है अधर माबाप चलता है फेल नहीं रखते थे कि मुझे लगता है पचास साल का रेडियो में आज भी देखती हूं अपने घर में ठीक है अब उना चलता है ना उसको जरुआ थे किसी की ठीक है लेकिन फिर भी है आज हमारे पास एक समान के बाद छट से फेकते हैं दूसरा मोबाईल आ गया फिल फेका तीसरा मोबाईल आ आगा हम प्लानेट को ही तो गंदा कर रहे हैं है ना क्योंकि हम डियूरेबिलिटी की बात नहीं करते हम कभी मोबाईल खोटने जाते हैं कि बताई तो जरह इसकी कितनी है इतनी साल चलेगा है यह देखो तीकर ना पुराना देहाती आदमी आ गया है यह आजकल अपडेट ह में तो हमने अपनी दुनिया की सारे समान के डूरेबिटी के ऐसी तैसी कर दी और हमने क्या कर दिया हमारा प्लानेट अच एंडियोर कर रहा है because endure कर रहा है क्या heavy load of all such materials just because of one thing that we don't insist on durability देखो ठीक है clear next आओ कि दूरेटिव देखो अगर आप देखो के तो कहते हैं यार जानते हो जो जपान में गीरा था bomb Hiroshima और Nagasaki में Hiroshima और Nagasaki का जो bomb है उसके असर आज भी देखते हैं क्यों क्योंकि आज भी बच्चों में कुछ ना कुछ ऐसे असर दिखते हैं जो की heavy metals का असर होता है डाट मींस कुछ रीजन इस heavy metals have Durative effect Durative मतलब निरंतर वह आपके jeans में समाझ आता है तो वह निरंतर एक से दूसरे generation को भी effect करता है that means do Durative का मतलब क्या है लगातार इन continuation है ना Durative effect अभी मैंने क्या कहां we don't look for Durable objects we don't look for Durable mobiles पलेंगे Durable है यह mobile by 70,000 mobile है यह Durable है वह बोले का क्या Durability देखर हो आप देखो यह updated है है ना यह वर्जिन पाता नहीं क्या क्या जब दसी नो टंकी करके यह वर्जिन है ना that means Durable का मतलब टिकाव हो गया Durability का मतलब टिकाव पन हो गया और मैंने क्या कहा जो heavy metals होते हैं they have Durative effects मतलब relating to continuing action वह metal heavy metal आगी आपके जीन्स में वह लगातार आपको असर करता रहेगा generation after generation कुछ चीजें ऐसी होती है जो बरदाश कर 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 क हम क्या होते हैं एकदम सक्त हो जाते हैं चाहे वह कोई भी चीज हो जैसे कहते हैं धीरे धीरे pressure temperature बढ़ता गया बढ़ता गया तो जो सॉल था वह रॉक बन गया और हम भी कई बार होते हैं जैसे कठोर एक जो hardened criminals बन जाते हैं क्योंकि वह इंडूरेटेटेड हो जाते हैं ना if there is a person who is in durate by personality that means कठोर हो सुका है या तो physically जैसे मैंने कहा सॉल रॉक में बन जाता है या morally यानि कि उस पर किसी तरह का आप दया और अच्छी भावना का expectation कर ही नहीं सकते हो ठीक है देखो इंडूरेट तो इंडूरेट इस कठोर physically या morally नैति ग्रूप से बताओ कोई problem है तो clear so this is you can say there are only two words जो मैंने आज आपको पढ़ाया वो था crypto और एक था Dura सिफ दो वर्स पढ़ाए मैंने crypto and Dura उसके बाद मैंने आपको बता दिया है निम का मतलब नाम लोजी का मतलब study है ना और इसमें इस पेज में भी देखो इस पेज में भी आपको मैंने वही Dura का एजेक्टिव बताया और सब कुछ दिया है seven number sheet को लोड कर दो ठीक है आज बिटा इतना ही रहने दो और इसके बाद का क्लास में में आगे बढ़ूंगी इससे रिलेटर और वुक्याप से रिलेटर रिलेटर रिमेंबर पासिव और नरेशन का नया बास शुरू हुआ है जिसमें पूरा कंप्लीट मेरा काम है 47 question में 47 question अपका सही हो इसलिए अपने family and friends जहां जिसको भी लेना है करवा दो लेकिन साथ साथ दो तीन sheets आपके भी हो जाएंगे ठीक है next हम पर्सों मिलेंगे कल तो आपके class नहीं है हम पर्सों मिलेंगे ठीक है चलो thank you so much झाल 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 झाल